गुड मॉर्निंग स्टूडेंट जैसा कि हमने अपने फर्स्ट वीडियो में lesson number nine I want के लेसन को हमने एक्सप्लेन कर लिया था और आज हम अपने सेकंड वीडियो में इसी लेसन के न्यू वर्ड्स और क्वेश्चन आंसर को हम देखेंगे। उसके बाद फिर हम अपने थर्ड वीडियो में उसके ग्रामर पोर्शन को हम देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहला क्या दिया हुआ है? न्यू वर्ड्स है ना? न्यू वर्ड्स दिया हुआ है तो न्यू वर्ड्स में कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, उसको हमको उसके हिंदी मीनिंग को हमको जानना है है ना? नए शब्द। तो देखिए पहला क्या दिया है वहाँ पे? Strong S T R O N G strong. तो स्ट्रॉन्ग मीन्स क्या होता है? है ना? स्ट्रॉन्ग मीन्स देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग मीन्स होता है प्रबल प्रबल मतलब ताकतवर। सेकंड है सेकंड है वैंड वैंड मतलब होता है छड़ी। थर्ड है विश विश विशेष, है ना? थर्ड है विशेष, उसका होता है इच्छा। फिफ्थ फोर्थ है ब्लोज मतलब झोंका। सेकंड लास्ट है ट्रंक मीन्स होता है सूढ़, जो हाथी की होती है उससे सूढ़ बोलते हैं ना। और लास्ट है मॉन्स्टर, मॉन्स्टर मीन्स होता है दैत्य। ठीक है, ये हमारे न्यू वर्ड्स है जिसका कुछ वर्ड्स है जिसको हमका हिंदी में अनुवाद जानना था। ठीक है, उसके बाद है answer this question, what were the monkey first three wishes. तो मंकी की फर्स्ट थ्री विशेष क्या क्या रहती है? जैसा कि लेसन में हमने देखा है कि मंकी जादुई छड़ी से तीन विशेष माँगता है ना, तो वो फर्स्ट विशेष क्या रहती है उसकी? तो फर्स्ट विशेष उसकी रहती है he want to long neck like a zebra. मतलब फर्स्ट विश रहती है उसकी कि वो ज़ेबरा को देखता है कि ज़ेबरा ज़ेबरा अपनी गर्दन की सहायता से पेड़ के बड़े पेड़ के ऊपर ताज़े ताज़े पत्तियों को खा सकता है, इसलिए वो अपनी पहली विश माँगता है जिराफ की तरह, सॉरी है ना, जिराफ जिराफ की तरह उसकी गर्दन लंबी हो जाए, है ना। फिर उसके बाद उसकी सेकंड विश रहती है he want to trunk like a elephant. जब वो नदी में एलिफेंट को पानी पीते और पानी को फेंकते सूंड की सहायता से देखता है तो वो भी एलिफेंट की तरह अपने सूंड को एलिफेंट की तरह अपने आप में सूंड पाना चाहता है, ये उसकी सेकंड विश रहती है, है ना। उसके बाद उसकी third wish, he want to have the strips all over the body like zebra, है ना। तो जब वो ज़ेबरा को देखता है कि उसके शरीर में जो ब्लैक पट्टी और जो वाइट पट्टी की जो धारियाँ होती है उससे वह कितना सुंदर दिख रहा है, तो वो भी चाहता है कि उसके शरीर में भी ज़ेबरा की तरह वैसी धारियाँ बन जाए, इसलिए वो उसकी वो थर्ड विश रहती है। ठीक है, मतलब मंकी की जो फर्स्ट विश रहती है कि वो जिराफ की तरह लंबा गर्दन चाहता है, सेकेंड विश रहती है कि वो एलिफेंट की तरह सूंड चाहता है, और थर्ड विश रहती कि वो जिराफ की तरह अपनी बॉडी में स्ट्रिप्स चाहता है। ठीक है, सेकेंड है how did he look, how did he look ultimately, है ना, आखिर में वह कैसा दिखने लगा। तो जब बंदर के पूरे शरीर जब चेंज हो जाता है, उसकी गर्दन बड़ी हो जाती है, सूंड आ जाता है, सूंड आ जाता है, और उसके बाद जेबरा की तरह उसके शरीर में पट्टियाँ आ जाती है, तो वो कैसा दिखता है, मॉन्स्टर की तरह दिखता है, दैत्य की तरह दिखता है ना। तो इसका आंसर है he look like a monster. ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है was he happy with his looks, क्या वह अपने इस अवतार से खुश न, खुश नहीं था? तो इसका आंसर है no, he he was not happy with his look, मतलब नहीं, वह अपने इस अवतार से खुश नहीं था क्योंकि उसका शरीर पूरा चेंज हो जाता है ना। लास्ट क्वेश्चन है व्हाट वाज हिज विश, है ना, उसकी इच्छा क्या थी। तो मंकी की इच्छा क्या थी, he sorry the little monkey wanted to be big and strong, है ना। तो जो मंकी रहता है, जो लिटिल मंकी रहता है, वह बहुत ही बड़ा और शक्तिशाली बनना चाहता था। इसका आंसर है the little monkey wanted to be big and strong. Okay, thank you.